आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। दस सालों तक सरकार चलाने के बाद भी आपने दिल्ली में कुछ नहीं किया है। दिल्ली के लोग आज भी प्रदूषण से परेशान हैं, जबकि आज से दस साल पहले Kejriwal के पास दिल्ली की हर समस्याओं का समाधान हुआ करता था। वो दिल्ली के लोगों को बताते फिरते थे कि अगर उनकी सरकार बनती है तो कैसे वो सब कुछ ठीक कर देंगे, लेकिन जब उनकी सरकार बनी तो उन्होंने दिल्ली वालों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन अपने लिए Sheeshmahal जरूर बनवा लिया। दिल्ली की जनता प्रदूषण से बेहाल है, लेकिन Arvind Kejriwal करोड़ों रुपए से बने Sheeshmahal में रह रहे थे। लेकिन अब ऐसा वीडियो सामने आया है जिससे Arvind Kejriwal के होश उड़ गए होंगे, क्योंकि दिल्ली के लोग अब आपकी चाल को समझ गए हैं और वीडियो में सब कुछ दिख गया है। इस खबर में आगे आपको बताएंगे सब कुछ डिटेल में कि कैसे दिल्ली में होने वाले चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी मुश्किल में है। इसके अलावा इस खबर में ये भी बताएंगे आपको कि कैसे Rahul Gandhi भी हो गए हैं एक्सपोज। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। अन्ना आंदोलन के बाद सत्ता में आने के लिए आपने जनता को बड़े-बड़े सपने दिखाए थे, लेकिन एक दशक तक दिल्ली पर राज करने के बाद आपने जनता को क्या दिया, ये बड़ा सवाल है। दिल्ली की जनता अब आपसे तंग आ गई है और आम आदमी पार्टी को दिल्ली की सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए बेचैन है। दिल्ली के लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब उन्हें मौका मिले और वो ईवीएम का बटन दबाकर आपको सत्ता से बाहर कर दें। दर्शकों, दिल्ली के लोग इतने गुस्से में हैं कि अब वो आपको एक सेकंड भी बर्दाश्त करने के मूड में नहीं है। दर्शकों, viral video से आम आदमी पार्टी को लेकर दिल्ली में माहौल क्या है उसका खुलासा हो गया है और ये वीडियो देखकर Arvind Kejriwal की नींद जरूर गायब हो गई होगी। दर्शकों, आम आदमी पार्टी के विधायकों की कथित तौर पर चप्पल खाने की नौबत आ गई है। आपके नेताओं को लोग सरेआम चप्पल से पीटने की कोशिश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई काम कराया नहीं और अब वोट मांग रहे हो। हालांकि जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, OMH News उसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन जैसे ही चुनाव सर पर आए वैसे ही आपके विधायक कॉलर टाइट करके वीडियो कैमरा लेकर लोगों के बीच पहुंच गए कि भाई साहब हम आपके दुख दर्द दूर करेंगे, हमें वोट कीजिए। देखिए हम लोग खराब सड़क बनवाने के लिए सड़क पर हैं, लेकिन लोग उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर भाई साहब सड़कें खराब क्यों हैं, आप ही तो थे विधायक और आप ही की पार्टी सत्ता में है, तो फिर अब सड़क पर उतरकर नाटक क्यों कर रहे हो। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि आपके नेता दिल्ली में हार का सामना करने की कगार पर खड़े हैं। यही वजह है कि उनकी बेचैनी बढ़ती जा रही है, क्योंकि दिल्ली के लोग अब उन्हें सबक सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल दिल्ली में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है।
दिल्ली के मटियाला विधानसभा क्षेत्र से आम आदमी पार्टी के विधायक Gulab Singh Yadav एक बार फिर विवाद में आ गए हैं। उनका एक वीडियो सामने आया है जिसमें एक महिला हाथ में चप्पल लिए आप विधायक को पीटने का प्रयास कर रही है। इस घटना का वीडियो शुक्रवार दोपहर का बताया जा रहा है। वीडियो में स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है कि महिला चिल्लाते हुए विधायक के करीब आती है, जबकि उनके आसपास कुछ लोग उन्हें बचाने की कोशिश करते हैं। घटनास्थल पर मौजूद लोग ये कहते सुनाई दे रहे हैं कि विधायक को यहां से दूर हटा दिया जाए। दरअसल घटना के पीछे का कारण मटियाला गांव की खराब सड़कें हैं, जिनकी शिकायत पिछले काफी समय से स्थानीय लोग कर रहे थे। आप विधायक Gulab Singh Yadav के कार्यकाल में ये समस्या गंभीर बनी हुई है, जिससे क्षेत्र की जनता में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। हाल में इलाके के दो सरकारी स्कूल भी हैं, जहां इस महिला के बच्चे पढ़ते हैं। खराब सड़कों के कारण बच्चों को स्कूल आने जाने में भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय लोगों ने कई बार अपने विधायक से अनुरोध किया कि सड़कें ठीक कराई जाए, लेकिन अभी तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। इस घटना से स्पष्ट होता है कि स्थानीय समस्या को नजरअंदाज करने के कारण लोगों के मन में निराशा बढ़ रही है। महिला का चप्पल से हमला करना अपने हक की मांग करने का एक असामान्य लेकिन प्रतीकात्मक तरीका है। आप विधायक Gulab Singh Yadav की ये पहली बार नहीं है जब उन्हें इस तरह की घटना का सामना करना पड़ा है। इससे पहले भी उनके साथ विधानसभा क्षेत्र में पिटाई की घटना हो चुकी है, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया था। दर्शकों, आज की जनता सवाल करना जानती है। वो आपसे पूछ रही है कि जब सरकार आपकी है तो नाकामी भी तो आपकी ही है। ऐसे में आप अब ये नाटक करके नहीं बच सकते हैं कि दिल्ली के एलजी ने हमें काम नहीं करने दिया। दर्शकों, अब आपको अंदरूनी तौर पर विरोध का सामना करना पड़ रहा है। आम आदमी पार्टी की सरकार के खिलाफ जिस तरह से लोग अपनी भड़ास निकाल रहे हैं, उससे साफ है कि इस बार दिल्ली से आपकी विदाई तय है। Congress नेता Rahul गांधी की असलियत अब बाहर आ रही है कि कैसे वो पीएम मोदी पर निशाना साधने के लिए कोई भी आरोप लगा देते हैं। लेकिन अब जो खबर आई है उससे Congress की पोल खुल गई है। जो तस्वीर सामने आई है उसके बाद Rahul गांधी की विश्वसनीयता और कम हो जाएगी। लोग Rahul गांधी की बातों को सीरियस लेना बंद कर देंगे। अगर इसी तरह Rahul गांधी हवा में बात करते रहे तो उनकी सियासी लॉन्चिंग कभी नहीं हो पाएगी और Congress को अपना नेता किसी और को चुनना होगा। दर्शकों, Rahul गांधी मोदी सरकार पर तो आरोप लगाते रहते हैं कि जी देश को पीएम मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने Adani के हाथों बेच दिया है, लेकिन Rahul गांधी अपनी गिरवान में झांक कर नहीं देखते हैं। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Congress नीति वाली सरकार में Adani को पूरी तरीके से प्रदेश का टेंडर मिल रहा है और धकाधक पैसा कमा रहे हैं, लेकिन अब इनकी पोल खुल रही है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Congress की प्रदेश सरकारें अपने नेता Rahul गांधी की ही बात नहीं सुन रही है या Rahul गांधी Adani के नाम पर मोदी सरकार को घेर कर लोगों को गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि अगर वाकई Adani में कमी है तो फिर Congress की राज्य सरकारों को Adani क्यों पसंद है।
दर्शकों, Congress अब देश के सामने बेनकाब हो गई है और इस मामले पर Rahul Gandhi के लिए जवाब देना मुश्किल हो गया है। यह मुद्दा गर्मा गया है और Rahul Gandhi भी एक्सपोज हो गए हैं। दरअसल BJP और पीएम मोदी पर निशाना साधने के लिए Rahul Gandhi Adani और अंबानी का सहारा लेते हैं। Rahul Gandhi कहते हैं कि पीएम मोदी अपने मित्रों Adani और अंबानी के लिए काम करते हैं, लेकिन अब ऐसी तस्वीर सामने आई है जिससे Rahul Gandhi फंस गए हैं। दर्शकों, तेलंगाना के मुख्यमंत्री Revanth Reddy ने Adani समूह के संस्थापक गौतम Adani और Adani पोर्ट्स के प्रबंधक निदेशक करण Adani से मुलाकात की है। इस दौरान Adani ने यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी की स्थापना के लिए 100 करोड़ रुपए का चेक दिया। लेकिन अब Revanth Reddy और Adani की मुलाकात के बाद Rahul Gandhi विपक्ष के निशाने पर आ गए हैं। इस मुलाकात के बाद Congress घिर गई है। बीआरएस के कार्यकारी अध्यक्ष के टी रामाराव ने कहा है कि मुख्यमंत्री का दान लेने की बात पाखंड है। उन्होंने एक्स पर लिखा कि जयराम रमेश, पवन खेरा और दूसरे Congress नेता मोडानी कहते हैं, पीएम मोदी और गौतम Adani के नामों का मिश्रण जो Adani समूह के BJP की केंद्र सरकार से निकटता को लक्षित करता है। आज ही Congress ने सुबह मोदानी के बारे में ट्वीट किया और फिर तेलंगाना में उसी दिन हम इस जोड़ी को क्या नाम दें, Revanth plus Adani equal to Revadani या रागा प्लस Adani रागडानी। दर्शकों, ये पहली बार नहीं है जब तेलंगाना Congress या सीएम Revanth Reddy को Congress की Adani विरोधी भावना से अलग होने के लिए फटकार लगाई गई है। पहले भी बीआरएस ने तेलंगाना सरकार की आलोचना की थी जब आरोप लगाया गया था कि सीएम Revanth Reddy हैदराबाद के पुराने शहर में बिजली बिल वसूलने के लिए Adani पावर को ला रहे हैं। बीआरएस ने कहा है कि यह विडंबना ही है कि Revanth Reddy की Congress सरकार Adani ग्रुप के साथ हाथ मिलाने के लिए उत्सुक है, जबकि पार्टी के टॉप लीडर Rahul Gandhi लगातार पीएम मोदी पर Adani का पक्ष लेने का आरोप लगाते नजर आते हैं। दिसंबर 2023 में तेलंगाना में सरकार बनने के एक महीने बाद Congress सरकार ने दावोस में विश्व आर्थिक मंच में Adani समूह के साथ चार समझौता ज्ञापनों पर भी हस्ताक्षर किए थे। गौतम Adani ने मुख्यमंत्री Revanth Reddy को बताया कि आने वाले सालों में Adani green energy, Adani Connex data, Ambuja cement और Adani एरोस्पेस एंड डिफेंस की ओर से तेलंगाना में 12,400 करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने परियोजनाओं के लिए आवश्यक सुविधाएं, बुनियादी ढांचा और सहायता प्रदान करने में राज्य सरकार के सहयोग का आश्वासन दिया है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Adani समूह लगातार अपने व्यापार को Congress शासित राज्यों में बढ़ा रहा है। Congress की तेलंगाना सरकार तो Adani को काम दे ही रही है, वहीं इससे पहले राजस्थान में जब Congress की सरकार थी तब उस वक्त के सीएम अशोक गहलोत Adani की तारीफ करते नहीं थकते थे। लेकिन Rahul Gandhi सिर्फ कोरी राजनीति करने के लिए गौतम Adani का नाम लेकर पीएम मोदी को बदनाम कर रहे हैं। लेकिन अब Rahul Gandhi की पोल खुल गई है।
आम आदमी पार्टी अब एक और मामले में फंसती जा रही है। इस बार एक ऐसा खुलासा हुआ है जिससे दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी की आफत बढ़ गई है। दर्शकों, दिल्ली की सरकार लगता है कि ज़रूरत से ज़्यादा ही घोटाला कर दिया है, तभी तो शायद दिल्ली की सरकार ने कैग की रिपोर्ट पेश करने की हिम्मत नहीं कर पा रही है। उन्हें लग रहा है कि ऐसा ना हो कि इधर कैग की रिपोर्ट पेश करे और उधर ईडी से लेकर सीबीआई तक फिर से हमारे चौखट पर आकर डेरा डाले और फिर से हमारे शीर्ष नेतृत्व को बुलावा आने लगे कि कैसे हो गया घोटाला। साहब, थोड़ा हमें भी समझाइए। दर्शकों, समझने की ज़रूरत ये भी है कि आपके नेता और खुद Kejriwal पारदर्शिता को लेकर बड़ी-बड़ी दलीलें पेश किया करते थे, लेकिन जैसे ही सत्ता में आए और पैसे की हनक दिमाग को लगी और लगा कि भाई ऐसे ही पैसा बनाया जा सकता है, तो भूल गए सब कुछ और कहने लगे कि अब तो माल कमाना है। लेकिन उन्हें क्या ही पता था कि इस देश में सरकार के खर्चे का ऑडिट कराने वाली संस्थाएं भी हैं, लेकिन उन्हें ये पता ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। लगता है उन्हें अपनी होशियारी पर ज़्यादा ही भरोसा था, लेकिन लगता है कि सब कुछ गड़बड़ हो गया है, तभी तो कैग की रिपोर्ट पेश नहीं हो पा रही है। दर्शकों, दिल्ली विधानसभा में नेता विपक्ष Vijendra Gupta ने दिल्ली सरकार से मांग की है कि वो कैग की 12 रिपोर्ट जल्द से जल्द विधानसभा में पेश करे। गुप्ता का कहना है कि ये रिपोर्ट लंबे समय से वित्त मंत्री के पास लंबित है। Vijendra Gupta ने दिल्ली की मुख्यमंत्री आतिशी को पत्र लिखकर इस मामले को उठाया है। उन्होंने आप सरकार से मांग की है कि वो इन रिपोर्ट को पेश करने के लिए विधानसभा का एक विशेष सत्र बुलाएं। इस सत्र में प्रश्नकाल भी रखा जाए, जो कि 2024 के सत्रों में एक बार भी नहीं रखा गया है। नेता विपक्ष ने चेतावनी दी है कि अगर सरकार ने कैग की इन 12 रिपोर्ट को विधानसभा में पेश नहीं किया तो BJP विधायक दल कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगा। BJP की मांग होगी कि कोर्ट सरकार को रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दे। Vijendra Gupta ने दिल्ली के मुख्य सचिव के निर्देश पर दिल्ली सरकार के प्रधान लेखा कार्यालय द्वारा मुख्यमंत्री आतिशी को 17 अक्टूबर 2024 को भेजे गए पत्र का हवाला भी दिया। इस पत्र में संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यावन, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे की धारा 411 और लेखा परीक्षा एवं लेखा विनियमन 2007 के विनियमन 2010 का उल्लेख किया गया है। इन सभी में दिल्ली सरकार द्वारा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की लेखा परीक्षा रिपोर्ट को अनिवार्य रूप से दिल्ली विधानसभा में प्रस्तुत करने का प्रावधान है। Vijendra Gupta ने कहा कि संवैधानिक और वैधानिक प्रावधानों के अनुसार सीएजी कार्यालय द्वारा 12 रिपोर्ट दिल्ली सरकार को भेजी गई थी। इन रिपोर्ट को विधानसभा में पेश करने के लिए सरकार को उपराज्यपाल को प्रस्ताव बनाकर भेजना था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। बता दें कि विपक्ष पहले भी सीएजी की रिपोर्ट को टेबल करने की मांग कर चुका है। पिछले महीने संपन्न हुए विधानसभा के विशेष सत्र से पहले भी ये मांग उठाई गई थी। उससे पहले राज्यपाल ने विधानसभा अध्यक्ष को भी इस विषय पर पत्र लिखा था। नेता विपक्ष ने कहा कि कैग की रिपोर्ट को विधानसभा में पेश करने का मुद्दा कई बार उठाया जा चुका है। ये मुद्दा वित्त विभाग, विधानसभा अध्यक्ष और मुख्यमंत्री के समक्ष उठाया गया है। तो देखा आपने कैसे अब आम आदमी पार्टी कैग की रिपोर्ट को लेकर घिर गई है।
Rahul Gandhi को Congress प्रधानमंत्री बनाना चाहती है, लेकिन लाख कोशिशों के बाद भी Rahul Gandhi की सियासी लॉन्चिंग फेल हो जा रही है। Rahul Gandhi जो कर रहे हैं उससे सवाल उठ रहा है कि वो पीएम बन भी गए तो देश को कैसे संभाल पाएंगे, क्योंकि वो पार्टी को तो संभाल नहीं पा रहे हैं, पार्टी की आपसी कलह को तो दूर नहीं कर पा रहे हैं, तो वो देश कैसे चला पाएंगे। Rahul Gandhi सिर्फ उन्हीं नेताओं को भाव देते हैं जो उनके परिवार की स्वामी भक्ति में लीन रहते हैं। उन्हें उन नेताओं से कोई मतलब नहीं है जो जमीनी नेता के तौर पर जाने जाते हैं। Rahul Gandhi Congress के उन्हीं नेताओं की बात सुनते हैं जिनका जमीन पर कोई जनाधार नहीं है। कहा जाता है कि Congress के जो नेता खुद के दम पर एक चुनाव भी नहीं जीत सकते हैं, उनकी सलाह से Rahul Gandhi फैसले लेते हैं। लेकिन इस बार Congress के एक बड़े नेता ने पार्टी की पोल पट्टी खोल कर रख दी है। दर्शकों, Congress को हरियाणा में माया मिली न राम। Congress का हरियाणा के भीतर हाल बेहाल हो गया है। पहले जनता ने Congress को मुंह के बल गिरा दिया, तो वहीं अब पार्टी के नेता भी Congress को दुलाती मार रहे हैं और Congress को छोड़कर जा रहे हैं। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी घटना बताएंगे जिसमें आपको Rahul Gandhi का अहंकार और पार्टी के भीतर गांधी परिवार का तिलिस्म कैसा है वो समझ आएगा कि Congress के लिए नेता नहीं, सिर्फ गांधी परिवार ही जरूरी है। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Congress के भीतर कभी भी जमीनी नेताओं को काम और तवज्जो नहीं दी जाती है। तवज्जो दी गई तो सिर्फ परिवारवादी नेताओं को, जिनका हश्र ये हो रहा है कि Congress छोड़कर लोग जा रहे हैं। दरअसल Congress पार्टी में अपनी धाक जमाने वाले अजय यादव ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इनका परिवार उन्नीस सौ बावन से Congress से जुड़ा रहा है, लेकिन हरियाणा विधानसभा चुनाव में उनके बेटे को रेवाड़ी विधानसभा चुनाव में एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा। इस हार के बाद से उन्होंने पार्टी के अंदर अपनी नाराजगी खुलकर जाहिर की, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि इस हार के बाद अजय यादव ने Congress के उच्च पदाधिकारियों से मुलाकात की और अपनी बात रखी। इस दौरान अजय यादव ने Rahul Gandhi से भी मुलाकात की और कहा कि वो ओबीसी विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के बावजूद उनकी बातों को नजरअंदाज किया गया। उन्होंने आरोप लगाया कि ना तो टिकट वितरण में उनकी कोई सुनवाई हुई और ना ही हरियाणा में उनकी पार्टी की स्थिति को ध्यान में रखा गया। सूत्रों की माने तो इस पर Rahul Gandhi ने जवाब दिया कि वो अपने बेटे की सीट नहीं जितवा सके और देश भर में टिकट वितरण की जिम्मेदारी कैसे ले सकते हैं। इस जवाब से आहत अजय यादव ने Congress से इस्तीफा देने का फैसला किया और पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को पत्र लिखकर आरोप लगाया कि सोनिया गांधी के अध्यक्ष पद से हटने के बाद उनके साथ ठीक व्यवहार नहीं किया गया। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ओबीसी विभाग के अध्यक्ष होने के बावजूद उन्हें और उनके समाज को पार्टी में नजरअंदाज किया गया। अजय यादव का इस्तीफा Congress के लिए एक बड़ा झटका है, क्योंकि वो पार्टी के एक वरिष्ठ नेता माने जाते थे।
वहीं इस्तीफा देने के अगले दिन अजय यादव ने Rahul गांधी के इर्द गिर्द के नेताओं पर हमला बोलते हुए कहा कि उनके इर्द गिर्द के नेताओं ने कार्यकर्ताओं को उनसे दूर रखा है। इस्तीफा देने के बाद कैप्टन अजय यादव ने एक्स पर लिखा कि मैं आत्मसम्मान में विश्वास करता हूं, क्योंकि किसी पद पर बने रहना महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि महत्वपूर्ण यह है कि आप बिना किसी बाधा के पार्टी के लिए कितना कुछ कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि मैं 1988 में Congress में शामिल हुआ था, जब पार्टी नेताओं के साथ बातचीत होती थी। स्वर्गीय राजीव गांधी और यहां तक कि सोनिया गांधी तक बातचीत चलती रही, लेकिन हाल ही में Rahul गांधी के इर्द गिर्द हैं, जिसमें वरिष्ठ नेता भी शामिल हैं। उन्होंने आगे लिखा कि कोई अपने पिता के सहकर्मी को अपमानित करता है, बड़े नेता का बेटा होना उसका मौलिक अधिकार नहीं है। मैं अपने आत्मविश्वास के साथ समझौता नहीं कर सकता और जो ये दिखाने की कोशिश करता है कि वो जो भी कुछ करता है वो बाइबल है, वो स्वप्न लोक में जी रहा है और उस सबसे पुरानी पार्टी के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। दर्शकों, अजय यादव ने जिस तरह से Rahul गांधी और उनके टीम पर हमला किया है, उससे Rahul गांधी बैकफुट पर आ गए हैं। Rahul गांधी चुनाव के दौरान ओबीसी की बात करते हैं, लेकिन वो पार्टी के बड़े ओबीसी नेता को अपमानित होते देख रहे हैं और Rahul गांधी ने उन्हें मनाने की भी कोशिश नहीं की। ऐसे में अब BJP के नेता भी Rahul गांधी पर ओबीसी नेता का अपमान करने का आरोप लगाकर उन्हें घेर रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।